हेलो दोस्तों, welcome back to my channel SHIVAAY AP। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। भाई देखिए, आज हमारे पास आए हैं Yamaha facino BS6 वाला मॉडल और इसका पूरा सर्विसिंग हो रहा है भाई। और इसमें भाई मलफंक्शन इंडिकेटर हमेशा ऑन रहता है। तो हमने सोचा कि आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया दिया जाए कि यामाहा के जो जेडआर होता है, फैसिनो होता है भाई, इनमें ये दिक्कत आते रहते हैं, ठीक है। तो इसी मतलब था आप लोगों के लिए वीडियो बनाने का, ठीक है। तो चलिए पहले हम लोग देखेंगे, बाइक अभी ऑन है लेकिन मलफंक्शन लाइट जो है इसका ऑफ नहीं हो रहा है। तो देखिए OBD वगैरह सब कुछ हमने लगा के रखा है, तो हमने सोचा कि आप लोगों के लिए ये वीडियो डाल दिया जाए। और ये भी होता है भाई कि हमारे पास कॉल आता है, मैसेज आता है कि भाई OBD कैसे यूज़ करना है हमको पता नहीं है, ठीक है। तो आप लोग बस वीडियो को देखते रहना है, आप लोगों को पूरा स्किप मत कीजिएगा। तो इसमें आपको पता चल जाएगा कि OBD को कैसे यूज़ करेंगे और मलफंक्शन लाइट जो check engine light होता है वो अगर जले तो उसे कैसे हटाएंगे। देखिए भाई, OBD हमारा ये प्रोटोकॉल सिलेक्ट नहीं कर पा रहा था क्योंकि इसका जो इग्निशन था वो ऑफ था। अभी ये सिलेक्ट हो गया है प्रोटोकॉल। और इसी E, D T C on E C U क्या दिखा रहा है भाई, फॉल्ट कोड दिखा रहा है हमारा 1, एक फॉल्ट कोड इसमें है, उसको रीड करेंगे पहले, ठीक है। तो कैसे क्या भाई प्रोसेस है आप देख सकते हैं वीडियो में, वीडियो को देखकर भी आप काम कर सकते हैं, ठीक है, जिनको OBD use करना नहीं आते हैं। तो देखिए भाई, इसमें जो फॉल्ट कोड बता रहा है VSS sensor का, व्हीकल स्पीड सेंसर का जो कोड इसमें अभी दिखा रहा है कि उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत है। लेकिन भाई दिक्कत कुछ भी नहीं होता है, वो कुछ दिन बाद वो आ जाते हैं कोई ना कोई रीज़न के वजह से, ठीक है। तो क्या है भाई, हम इसको इरेज करेंगे, कोड को हटाएंगे और check engine light जो है हमारा उसको ऑफ करेंगे। तो कैसे क्या करना है OBD में ध्यान दीजिएगा आप लोग, OBD scanner पे, तो आपको पता चल ही जाएगा कि कैसे हम इस ये जो प्रोसेस है इसको सही से कर रहे हैं, ठीक है। तो इरेज कोड पे जाएंगे आप, इधर जाके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद उधर भाई आएगा कि आपका जो इंजन है वो ऑफ रहना चाहिए और इग्निशन जो है वो ऑन रहना चाहिए, ठीक है। तो तब जाके आप एंटर दबाएंगे। देखिए इधर क्या शो रहा, शो हो रहा है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा तो पता चलेगा। देखिए एंटर कर दिया, तो इधर कोई भी फॉल्ट कोड अभी नहीं होगा। चलिए मीटर में जाके आपको दिखाते हैं इसका जो check engine light on था वो ऑफ हुआ है कि नहीं। देखिए ऑफ है। बाइक को स्टार्ट करेंगे, आपको जो हाई बीम का लाइट है देखिए जल गया। तो इससे आपको पता चलता है कि जो हमारा बाइक है अभी स्टार्ट में है, क्योंकि इस बाइक का भाई जो हेडलाइट है वो बाइक जब तक हम स्टार्ट नहीं करेंगे तब तक हेडलाइट जो है वो ऑन नहीं होता है, ठीक है। और इसका जो हेडलाइट होता है वो डायरेक्ट होता है। तो इससे पता चल गया कि बाइक स्टार्ट में है और अभी जो check engine light इसमें ऑलवेज ऑन रहता था वो अभी बंद हो चुका है, ठीक है। आप ये मत सोचिएगा कि व्हीकल स्पीड सेंसर का कोई दिक्कत इसमें है। अगर दिक्कत होगा तो कैसे पता करेंगे वो भी बता रहा हूँ। अगर दिक्कत होगा तो आप व्हीकल को, बाइक हो या स्कूटर हो, उसको थोड़ा सा चलाइए, उसके बाद अगर वो कोड दोबारा आते हैं तो समझे कि आपका जो, जो जिस सेंसर रिलेटेड कोड बन रहा है उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत है। लेकिन भाई इसमें दिक्कत नहीं है, बाइक को पूरा चलाया हमने। भाई उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस छोटे से वीडियो से कुछ ना कुछ सीख पाए। तो भाई इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक सब अपना ख्याल रखें, खुश रहे। Thanks for watching this video.